ये सर जी हमारे यहाँ जो है पच्चीस नवंबर को ये रामरूप ठेकेदार से हमारी किसी के माध्यम से बात हुई थी, क्योंकि मैं बिल्कुल नया आदमी हूँ, मैं भट्ठे लाइन पे। तो इन्होंने हमको ये 22-25 लोग अपने परिवार के ही ठेकेदार बन करके इनको लेकर के आए थे कि कि मैं ठेकेदारी करता हूँ, और ये 25 परिवार को लेकर के हमारे पास आए थे। इन 25 परिवारों में जो रामरूप का बेटा रज्जू है और जो संजय इनका भांजा है, ये और इनकी जो पत्नी है, ये लोग अभी मुश्किल से 12-15 रोज पहले आए हैं और ये सब एक ही परिवार के लोग हैं। ये खैर का डेरा वहाँ के लोग हैं। और
इसमें जो पीड़ित परिवार है, जो बच्चियां हैं, उसके पिता हैं, उन्होंने कभी आपसे शिकायत की कि रामरूप के ब, का बेटा और भांजा उनको परेशान कर रहा उनकी बेटियों को? कभी
सर जी ऐसा कुछ नहीं हुआ। और एक चीज़ ये होती थी कि इन लोगों में बहुत अच्छी यूनिटी होती थी। हमको एक आध बार ऐसे जैसे उसी दिन जिस दिन की घटना है सुबह हमको मालूम हुआ कि इन लोगों ने आपस में इनका कुछ जो है मुँहा चाई हुई है, कोई मतलब विवाद नहीं हुआ, नहीं झगड़ा नहीं बोलेंगे इसको सर जी, इस झगड़ा इसको नहीं, हाँ कि आपस में कुछ कहा सुनी हुई है।
झगड़ा हुआ है,
हमारे मुनीम ने हमको फोन किया, जबकि मैं बुधवार को भट्ठे नहीं आता इस वजह से कि मंगलवार को हमारे यहाँ इन लोगों को खुराकी का पैसा दिया जाता है, तो बुधवार को ये लोग सब नशे पत्ती में होते हैं। तो जब मैं सुबह आया तो मैंने सबसे पहले जो पीड़ित परिवार था, जो जिन घर की बच्चियां थी, मैंने उन, उनसे बुला करके बात की, तो उन्होंने हमसे स्पष्ट यही कहा कि बाबूजी आप परेशान ना हो और ये हमारे घर परिवार का मामला है, इसमें आपकी कोई दिक्कत नहीं है, ऐसी छोटी मोटी हम लोगों की बातचीत तो होती रहती है। और मुझको ये भी नहीं बताया कि कुछ ऐसी घटना बच्चियों के परपक्ष हुई है।
अच्छा,
हाँ, ये भी नहीं बताया। इसके बाद में फिर मैंने उस ठेकेदार को बुलाया, जो वो भी रामरूप को, और वो भी हमारे यहाँ पथाई भी करता था, ऐसा नहीं कि वो केवल ठेकेदार हो।
रामरूप को, अच्छा, ईंटें ईंटें पाथता भी था।
हाँ हाँ, ये पूरा,
ये जो पीछे आपको कुछ दूर अगर दिखाई पड़ रहा होगा, ये जो ईंटें हैं, ये ईंटों को पाथने यानी ईंटों को बनाने का काम भी ये परिवार कर रहा था, जो ठेकेदार था वो और जो पीड़ित परिवार।
हाँ यही परिवार करता था, जो पीड़ित परिवार था, ये इनको जो है मतलब पथाई का ही कार्य करते थे ये लोग। और इसके बाद में आ, हम लोग फिर चले गए, हमको बता दिया तो हम लोग चले गए। शाम को करीब नौ से साढ़े नौ बजे के आसपास हमारे भट्ठे से एकदम अचानक फिर फोन गया है कि भट्ठे में आपस में लोग फिर से लड़ रहे हैं। तो मैं तत्काल भग करके तुरंत मैं आया हूँ भट्ठे में, और भट्ठे में आकर के मैंने देखा तो मुनीम लोगों ने बताया कि बच्चियों ने आत्महत्या कर ली है। और उन
यहाँ से कितने दूर थी वो एक जंग जहाँ पे आत्महत्या की है?
ये हमारा जो जो हमारी जो पथाई लगी हुई है हमारे भट्ठे के आगे, ये तो ये सामने एक पेड़ दिख रहा है मुश्किल से पचास मीटर दूर पे, तो वहाँ पर उस पेड़ से, मतलब जैसे कि एक चीज और आई है कि एक दुपट्टे से, तो उसका मतलब ये नहीं है सर जी कि एक दुपट्टा, एक दुपट्टे को उन, हाँ दो बार फाड़ करके उसको दो टुकड़ों में बना करके उन लोगों ने सिंगल सिंगल कर ली।
हम्म। वहीं पे एक ही दुपट्टे को दो बार फाड़ करके दो टुकड़ों में। हाँ,
और हमारा उन बेटी के पिता से जब बात हुई है तो उन्होंने ये बताया हमको कि हमारी बच्चियां डेली के तरीके लेटरिन के लिए बाहर जाती थीं, जबकि मैंने यहाँ पे लेटरिन बनवा रखी थी कि बाहर जाने की जरूरत नहीं, लेकिन अब इन लोगों का क्या मैटर था। तो जब वो वापस नहीं आई हैं तो उन्होंने ये बताया कि शायद ये लड़के हमारी बच्चियों को भगा ले गए।
अच्छा।
और इसके बाद में उस चीज़ की खबर हमको मिली थी कि आपस में लोगों की जद्दोजहद फिर हो रही है। तो मैं जब यहाँ आया तो आते आते रास्ते में हमको फ़ोन दोबारा आ गया कि बच्चियों ने मतलब आत्महत्या कर ली। मैंने तुरंत प्रशासन को और अपने मुनीमों से और यहाँ के जितने भी लोग थे,
आप इनके, आप इनको लेकर के दोनों बच्चियों की लाश उनके परिवार के साथ आप उनके गांव भी गए थे, तो वहां पे क्या मतलब मिला कि रामरूप जो ठेकेदार है जिसका बेटा और भांजे ने ये घटना की, तो क्या वहां पे बताया गया कि ये लोग दबंग हैं, क्या है, क्या बता रहा था वो राकेश ने, पीड़ित ने बताया?
उस गांव में सर जी जब मैं दूसरे दिन उनके गांव गया हूँ, उनके साथ में मैं बराबर रहा हूँ और उनके जब गांव में उनके अंतिम संस्कार में गया हूँ तो गांव में मुझे एक भी आदमी, और मैं ही नहीं शायद इस वक्त कोई भी जाके देख ले, तो वहां पर एक भी आदमी राम रूप की बुराई के सिवा भलाई बात करने वाला नहीं। वो गांव में बहुत लोग उससे पीड़ित हैं।
रामरूप जो आरोपी है जिसके बेटे और भांजे पर आरोप है, अच्छा,
जी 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 हाँ, उससे पूरा गांव पीड़ित है। मैं बहुत लोगों से मिला, बहुत लोगों से मिला वहां पर। किसी ने
क्या बताया परिवार ने, बताया कुछ कि उसके बेटे ने जिसने आत्महत्या की, जिस लड़की के पिता ने आत्महत्या की उसके बेटे से बात हुई, उसने बताया कि ये क्या कह रहा था, क्या डर था, कौन धमका रहा था रामरूप की तरफ से?
ये आज वो हमारी अभी बात हुई है तो उन्होंने ये बताया है कि हमने एफ आई आर भी कर दी है और उसका मुकदमा भी पंजीकृत उन्होंने करा दिया है कि रामरूप की बीवी और उसकी बेटी कल पाँच तारीख की रात, मतलब परसों पाँच तारीख की रात गांव पहुंचे हैं और रात में ही जो भी बात उनकी हुई हो, उनके बेटे ने भी बताया हमको, हमारी उनके बेटे से बराबर बात हुई कि हमारे पापा भी सुबह हमसे कल छः तारीख की सुबह जब सो के जगह तो कह रहे थे बेटा ये औरत और ये लड़की हमको मतलब छोड़ेगी नहीं, किसी न किसी तरीके से हमको फंसा देगी। कह ये बात हमारे पापा हमसे रो रहे थे, कह रहे थे, तो मैंने कहा है कि पापा परेशान ना हो, ऐसा कुछ नहीं होगा। इसके बाद में वो जो है मतलब कुछ मौका वौका देख करके जंगल की तरफ निकल गए हैं और उन्होंने भी मतलब जब इन लोगों ने उनकी खोजबीन शुरू की, कहने लगा मैंने बताया कि मैंने खोजबीन शुरू की तो वो उनका भी जो है एक पेड़ से उनकी डेड बॉडी टंगी हुई मिली। इस बात को लेकर के उस लड़के ने बताया कि मैंने जो है सिसोलर थाने में जा करके
इसमें इसमें जिसने आत्महत्या की है वो भी यहाँ पे मजदूर थे आपके पास है?
जी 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 जी
अच्छा, और ये दोनों लड़के आपस में क्या रिश्ता था?
ये पारिवारिक है। इन्होंने केवल एक ही बात हमको बताई कि हम सब एक ही परिवार के लोग हैं। हाँ, बस अब ये मैंने नहीं पूछा कि कौन चाचा है, कौन बाबा है, कौन क्या है, ये मैंने नहीं पूछा, लेकिन है ये सब एक ही परिवार के लोग, क्योंकि मैं गांव जब गया हूँ तो यही बात वो उन लोगों ने भी मेरे को बताई है।
अब ये तीनों लोग गिरफ्तार हो गए।
तीनों लोग गिरफ्तार हो गए हैं।
आपको कभी नहीं रामरूप के बारे में पता चला? आपने नौकरी पर रखा था ठेकेदार।
सर अभी मैंने इनको जो है मान लीजिए दो से ढाई महीने हो रहे हैं और दो से ढाई महीने में ये था कि मैं एक चीज़ को बरीता देता था कि इन जहाँ पर इन लोगों की पथाई लगी हुई है वहाँ पर बाहर का कोई आदमी हमारे क्षेत्र का इनके फल पे ना हो, बाकी आपस के लोग हैं अपना आपस में उठते बैठते थे, कोई ऐसा मतलब नहीं था।